हेलो एवरीवन, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। ARMY PUBLIC SCHOOL के पेडागॉजी सेक्शन को बहुत डीपली आपको समझने की ज़रूरत है। बहुत ही अलग-अलग तरह के वैरायटी वाले क्वेश्चन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। सीटेट की तरह आसान क्वेश्चन आपको देखने को यहाँ पे नहीं मिलने वाला है। और आप लोगों से एक जो है गुजारिश है, रिक्वेस्ट है, हम्बल रिक्वेस्ट है, नीचे कमेंट करके बताइएगा कि आपका आंसर, आपने कितने क्वेश्चन का सही सही जवाब दिया, कितने स्कोर में आपको कितना मिला है। नीचे कमेंट करके ये जरूर लिखना। और तीन क्वेश्चन मैं पूछ लेता हूँ, इसका जवाब आपको करेक्टली देना है। आपको बताना है गार्डनर ने कितने इंटेलिजेंस की बात करी है, ठीक है, गार्डनर ने कितने जो है थ्योरीज के बारे में बात करा है। दूसरा सवाल आपके लिए ये रहा, आपको ये बताना है वाइगोत्स्की के द्वारा जो है किस थ्योरी के बारे में, जो वाइगोत्स्की के बारे में आप पढ़ते हो तो सबसे पहले कौन सी थ्योरी आपके माइंड में आती है, ठीक है। तीसरा सवाल है स्किनर के द्वारा कौन सी थ्योरी दी गई थी, अगर उसके बारे में दो तीन लाइन में अगर आप डिस्क्राइब कर सकते हो तो सोने पे सुहागा हो जाएगा। नीचे चलिए कमेंट सेक्शन में आप लोगों को जवाब देना है। चलिए पहले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। Which of the following statement describe Piaget and Vygotsky's views on language and thought correctly. देखिए बात किसकी की जा रही है, पियाजे। किसकी बात की जा रही है, वाइगोत्स्की की। और इनका जो पॉइंट ऑफ व्यू था, इनका जो सोचना था लैंग्वेज और थॉट के बारे में, वो क्या था। तो देखिए पियाजे का, पियाजे जो सोचते थे ना, उनका कहना था कि सबसे पहले थॉट आता है। पियाजे ने क्या कहा, थॉट आता है। और वाइगोत्स्की ने कहा कि जो लैंग्वेज है ना वो थॉट पर असर डाल देता है कि अगर आप इंग्लिश में सोच रहे हो तो आप आंसर अलग तरह से दोगे, अगर हिंदी में सोच रहे हो, अपनी मातृभाषा में सोच रहे हो तो आप आंसर दूसरे तरीके से दे पाओगे। तो कुल मिलाकर बात यह है कि पियाजे और वाइगोत्स्की का व्यूज जो है लैंग्वेज और थॉट पर बिल्कुल अलग था। पियाजे मानते थे कि थॉट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और वाइगोत्स्की मानते थे लैंग्वेज ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब देखिए ऑप्शन पढ़िए और आपको जो है आंसर इसका मिल जाएगा। Both views thought as emerging from the child language, बिल्कुल नहीं, ऐसी दोनों ऑप्शन को आप कट कर दीजिए। वन और टू में आपको देखिए यहाँ पे दिक्कत देखने को मिलेगा। देखिए पियाजे के अकॉर्डिंग जो है थॉट पहले आता है, ये मैंने आपको बताया, और वाइगोत्स्की के अकॉर्डिंग जो है लैंग्वेज बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है थॉट के बारे में, यही मैंने आपको बताया। तो पहले सवाल का जो जवाब है वो हो जाएगा वन नंबर। चलिए आगे बढ़ते हैं। I hope कि आपको सारी चीजें समझ में आ रही है। दूसरा सवाल आपके सामने ये रहा, It is said that development is never ending process, which of the following defines it. अब देखिए ये जो है किसके द्वारा डिफाइन किया गया है, तो आप ऐसा समझ लो, इसका आंसर बताने से पहले मैं समझ आपको बताना चाहता हूं कि जो डेवलपमेंट है, विकास जो है ना, ये वूम से यानी कि माँ के गर्भ से लेकर टूम तक, यानी कि कब्र में भी आप चले जाओगे, कब्रिस्तान में भी चले जाओगे, तब तक आपकी जो है इस दौरान ये जो प्रोसेस है ना, तब तक आपकी डेवलपमेंट होती रहती है, चाहे वो इंटेलेक्चुअल तौर पे हो, फिजिकल तौर पे हो। फिजिकल तौर पर आप जो है एक स्टेज के बाद आपकी वृद्धि यानी कि आपका जो ग्रोथ है वो रुक जाएगा, लेकिन डेवलपमेंट हमेशा होता रहता है, यानी कि कुछ ना कुछ आप रोज सीखते रहते हो। भले आपने बीएड करा, उस समय आपके पास कुछ और नॉलेज थी, सीटेट के दौरान आपको पता चला कि चीज़ें और कितनी डिफिकल्ट हो सकती है, केवी एनवी का एग्जाम दिया आपने, आपको पता चला कि और भी आपको जानने की ज़रूरत है। तो ये क्या हो गया, वोम से टुम तक। अब देखो इसका सही जवाब क्या होगा, इसका सही जवाब होगा कॉन्टिन्यूटी, यानी कि प्रिंसिपल ऑफ कॉन्टिन्यूटी। जब तक आप जिंदा हो तब तक आपकी डेवलपमेंट, लर्निंग जो है वो एंडलेसली चलता रहेगा। तो टू का सही जवाब क्या हो जाएगा, थर्ड नंबर। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़े उससे पहले ना आप लोगों से एक ज़रूरी सूचना जो है शेयर करनी है। जो लोग भी ARMY PUBLIC SCHOOL की तैयारी करना चाहते हैं और एक सीट अपनी कंफर्म करना चाहते हैं, सिक्स नाइन नाइन में आप मेरे हैंड रिटन नोट्स एक्वायर कर सकते हो, पहली बात। दूसरी बात, एक्वायर करने के लिए क्या करना होगा, ईमेल आईडी से आपको एक मेल लिखना होगा, your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पे मेल कर लीजिए, या फिर कमेंट सेक्शन में अपना ईमेल दे दीजिए, मैं आपको कॉन्टैक्ट कर लूँगा। सिक्स नाइन नाइन में आपको मेरे hand written notes plus previous year question paper provide कर दिया जाएगा। क्लियर हो गई बातें। ये तो हुई आर्मी स्कूल की तैयारी के बारे में। अगर आपने खुद से अपना हैंड रिटन नोट्स तैयार किया है या तैयारी कर रखी है तो नोट्स लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने तैयारी नहीं करी है तो आप हैंड रिटन नोट्स ले सकते हो। यहाँ से मेरी ईमेल आईडी देख लो, your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पर मेल कर लीजिए। इंस्टा पे हो then do follow me at the rate I Mithun Singh. चलिए तीसरे सवाल की ओर बढ़ते हैं, question number third. A teacher makes use of a variety of task to cater to the different learning style of her learners. She is influenced by. एक टीचर है, देखिए ये अलग-अलग तरीके से अलग-अलग टास्क देकर बच्चों को कुछ सिखाने की कोशिश कर रही है। अपने लर्नर्स को ये अलग-अलग तरीके से एक ही चीज़ को अलग-अलग तरीके से करके सिखा रही है। तो ये जो है, जो शिक्षिका है, टीचर है, वो किससे इन्फ्लुएंस्ड है? तो याद रखिए मैंने एक सवाल पूछा था, गार्डनर के सिद्धांत से, गार्डनर के थ्योरी से ये जो है इन्फ्लुएंस्ड है। गार्डनर ने क्या कहा था, इंटेलिजेंस एक तरह का नहीं हो सकता है, हो सकता है कि वो कोई पढ़ने लिखने में बहुत ही बेवकूफ़ हो, लेकिन उसे जो है गाड़ी बनाने में बहुत ही इंटरेस्ट है, यानी कि वो मैकेनिकल इंजीनियर बन सकता है। अब आप बोलोगे बिना पढ़े लिखे मैकेनिकल इंजीनियर, आप अपने घर के आसपास देख लेना, बाइक साइकिल बनाने वाले एक से एक कारीगर हैं जो कि पढ़े लिखे नहीं हैं, बहुत पढ़े लिखे कारीगर भी होते हैं। घड़ी बनाने वाला कारीगर हो, तो कुल मिलाकर बात यह है कि हर इंडिविजुअल की जो पर्सनैलिटी है वो अलग-अलग है, उसके इंटेलिजेंस का तरीका भी अलग-अलग है। कोई जो है इंजीनियर बन जाता है, कोई बहुत अच्छा कुक है तो वो कुकिंग करता है, शेफ बन जाता है। इसी तरह से इसका जो सही आंसर होगा तो वो अलग-अलग तरीके से जो है अपने बच्चों को सिखाने की कोशिश कर रही है। वो गार्डनर के मल्टीपल इंटेलिजेंस थ्योरी से क्या है, इन्फ्लुएंस्ड है। समझ में आ गई होगी बातें। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। Which of the following is the first step in the scientific method of problem solving.
यानी कि आपके पास कोई समस्या है, उसे सॉल्व करने का फर्स्ट स्टेप क्या होना चाहिए। तो देखिए, जब भी आपके सामने समस्या आ जाए ना, तो समस्या के बारे में अवेयरनेस या फिर उसको पहचानने, यानी कि identity, identity of a problem, ये दो ऑप्शन अगर आपके पास है तो उसी के साथ आपको बढ़ना चाहिए, यानी कि प्रॉब्लम ऑफ अवेयरनेस या फिर प्रॉब्लम ऑफ या फिर आइडेंटिटी ऑफ प्रॉब्लम। ये अगर आप कर लोगे, पहले समस्या को पहचान लोगे तभी उसके बारे में आप एक्ट कर पाओगे। पहला ऑप्शन ये होगा। अगर दूसरा स्टेप पूछा जाए तो वो होगा फॉर्मेशन ऑफ हाइपोथेसिस। तीसरा क्या होगा, इसका आप वेरिफिकेशन करोगे। उसके बाद जो है आखिरी स्टेज में जो है रिलेवेंट इंफॉर्मेशन ढूंढोगे कि इसे कैसे ठीक किया जा सकता है। ये थर्ड है। फर्स्ट ये है प्रॉब्लम को जो है अवेयरनेस या फिर उसकी आइडेंटिटी आपके पास होनी चाहिए। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर बढ़ेंगे। Maintenance is the scientific stage of a learning which is antecedent to stage of learning. आपसे देखिए ये सवाल पूछ लिया गया है, इसका क्या मतलब है? देखिए इसका मतलब ये है, आपको ये बताना है कि सबसे पहले जब आप किसी भी तरह से जो स्टेज ऑफ लर्निंग है वो सबसे पहले क्या होती है, तो देखो सबसे पहले जो स्टेज ऑफ लर्निंग आएगी वो आएगी एक्विजिशन। सबसे पहले क्या आएगा? एक्विजिशन, उसके बाद आएगी फ्लुएंसी, उसके बाद आएगा मेंटेनेंस, उसके बाद देखो मेंटेनेंस के बाद पूछा गया है क्या आएगा, तो मेंटेनेंस के बाद आएगा जनरलाइजेशन, यानी कि आप चीज़ों को जनरलाइज कर पाओगे। एक्विजिशन मतलब आप किसी चीज़ को पहले सीखोगे, उसके बाद क्या करोगे आप, उसके बाद उस काम को, टास्क को बार-बार करोगे तो आपके अंदर फ्लुएंसी आएगी, उस काम को करने में आप पारंगत हो जाओगे। उसके बाद टाइम टू टाइम उसे मेंटेनेंस करना होगा, पढ़ते रहना होगा, अदरवाइज आप इसे भूल जाओगे। ठीक है, इसके बाद क्या जाएगा जनरलाइज। देखो आप बाइक अगर दो चार पाँच साल से चला रहे हो तो आपको गियर बदलने के लिए सोचना नहीं पड़ेगा। स्कूटी में जो है आप कब स्पीड कर लेते हो, कब धीरे कर लेते हो, वो आपका सबकॉन्शियस माइंड धीरे धीरे ये कर लेता है, यानी कि प्रॉब्लम को जनरलाइज कर लेता है। तो सी यानी कि थर्ड इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे। Which of the following is not one of the primary tasks of a teacher for effective student learning, यानी कि टीचर का जो टास्क है, प्राइमरी टास्क है, वो क्या नहीं है बच्चों को पढ़ाने के लिए। देखिए नॉट यहाँ पे बोल दिया गया है, इसका मतलब ये है, यहाँ से अगर आप चारों ऑप्शंस को पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा इसका सही जवाब क्या होगा। यहाँ से देखो आप, सबसे पहले आपको क्या पता करना है, यहाँ से देखो, मैं वेट ए मिनट आपको बता दूं, वेट वेट वेट, कौन सा ऑप्शन है, ये देखो, ये रहा ऑप्शन नंबर टू। अब ये ऑप्शन नंबर टू क्यों है, देखो यहाँ पे डायडेक्टिक मतलब क्या होता है, किसी को इंस्ट्रक्शन देना। बच्चे को जो है आप किसी तरह से इंफॉर्मेशन देकर नहीं सिखा सकते हो। बच्चों को आपको जो है प्रेरित करना है, मोटिवेट करना है ताकि वो खुद से चीज़ों को सीख पाए। आपका काम है बच्चों को क्या करना, एक फैसिलिटेटर की तरह आपको जो है पेश आना चाहिए ताकि बच्चा खुद से सीखे और आगे बढ़े। याद रखिएगा, बच्चों को लेक्चर मेथड से नहीं सिखाना है या फिर डायरेक्ट इंस्ट्रक्शन देकर नहीं सिखाना कि ऐसे ऐसे हो जाएगा। बच्चे के अंदर क्यूरियोसिटी आपको जगाने का काम करना है। आप टीचर नहीं हो, आप फैसिलिटेटर हो, ये बात को याद रखिए। एनसीएफ में ये बातें कही गई है, I repeat, NCF में ये बातें कही गई है। चलिए आगे बढ़ेंगे।
The cognitive ability that comes in a pre operational period is. Pre operational period के बारे में सबसे पहले आप जान लो ये होता कब से कब तक है। तो देखिए दो से सात साल तक के पीरियड को आप बोलते हो प्री ऑपरेशनल, ठीक है, दो से सात साल। कभी-कभी यही ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि प्री ऑपरेशनल पीरियड कितने से कितने साल का होता है, तो याद रखिएगा दो से सात साल के बच्चे में प्री ऑपरेशनल पीरियड होगा। और इस दौरान बच्चा क्या होगा, ईगोसेंट्रिक होगा, सिर्फ अपने बारे में सोचता है बच्चा। अगर उसे चॉकलेट मिल जाए, कैंडी मिल जाए, टॉफी मिल जाए, व्हाटएवर बिस्किट मिल जाए, वो सबसे पहले फट से अपने मुंह में डाल लेगा, खाने की कोशिश वो करेगा। तो वो क्या है, ईगोसेंट्रिक, अपने अनुसार ही वो पूरे दुनिया को देखता है, यानी कि सबसे पहले वो खुद को ही अपने आप को दुनिया समझता है, यानी कि वो क्या है, ईगोसेंट्रिक है। लेकिन दो से सात साल के अंदर उसके अंदर इतनी बातें डेवलपमेंट समझ में आ जाती है कि जो चीज़ें फिजिकली एग्जिस्टेंस यानी कि फिजिकली एब्सेंट है, इसका मतलब ये नहीं है कि वो है नहीं। जैसे कि अगर आपने मोबाइल छुपा दिया और बोलोगे मोबाइल तो खो गया, चला गया, अब नहीं आएगा, लेकिन उसे पता है कि मोबाइल क्या हुआ है, आपने उसे कहीं छिपा दिया है, भले सामने में नहीं है लेकिन वो क्या है, एग्जिस्टेंस करता है। ये दो बातें हो गई। अब देखिए आखिरी बात, यहाँ पे देखो गोल ओरिएंटेड बिहेवियर वो करता है। इसका मतलब क्या हुआ, गोल ओरिएंटेड बिहेवियर का मतलब इस दौरान जो है वो सिर्फ और सिर्फ अगर उसे कैंडी चाहिए तो वो क्या करेगा, रोने धोने लगेगा। अगर उससे भी नहीं मिलता है तो वो चीज़ों को फेंकने लगेगा। देखना आपने भी ऐसी चीज़ें, ऐसी वाहियात हरकतें करी होगी, हर बच्चे करते हैं। तो प्री ऑपरेशनल स्टेज में उसे जो चाहिए उसी तरह की बिहेवियर वो करता है। I hope कि सारी बातें आपको समझ में आ गई होगी। Who said this statement? Children actively construct their understanding of the world. यानी कि बच्चा जो है एक्टिवेट होकर अंडरस्टैंडिंग यानी कि दुनिया की जो चीज़ें हैं वो खुद से जो है कंस्ट्रक्ट करता है, वर्ल्ड के बारे में धीरे धीरे वो जानने की कोशिश करता है। ये स्टेटमेंट किसका है, जीन पियाजे का, स्किनर का, पावलोव का या कोहलबर्ग का? तो देखिए मैंने आपको पहला क्वेश्चन जब पढ़ाया था उस समय आपको बताया था कि बच्चा जो है सबसे पहले थॉट लाता है। क्या लाता है? पियाजे के अकॉर्डिंग बच्चा जो है थॉट लाता है और थॉट्स के माध्यम से ही वो सीखता है। तो सही जवाब आपका है ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ेंगे, which of the following psychologist propounded successful intelligence. किसने सक्सेसफुल इंटेलिजेंस की बात करी है? देखो सक्सेसफुल इंटेलिजेंस का मतलब क्या हुआ कि बच्चा जो है कैपेसिटी उसकी हो जानी चाहिए, किसकी? लर्निंग की कैपेसिटी हो जानी चाहिए, तो वो बच्चा क्या है, सक्सेसफुल इंटेलिजेंस है। या फिर वो अंडरस्टैंडिंग कर पा रहा है चीज़ों को, ये भी सक्सेसफुल का एक, मैं फूल नहीं लिख रहा हूँ, अंडरस्टैंडिंग को ऐसे ही समझ लेना आप। वो लॉजिक की बातें करने लगता हो तो वो सक्सेसफुल इंटेलिजेंस है। वो सेल, सेल्फ अवेयरनेस है, प्रॉब्लम सॉल्विंग कर रहा है तो सक्सेसफुल इंटेलिजेंस है। ये तो हो गई बात सक्सेसफुल इंटेलिजेंस की, लेकिन क्वेश्चन क्या पूछा गया है, किस साइकोलॉजिस्ट ने ये बातें कही है? इतने से तो काम चलेगा नहीं, तो रॉबर्ट स्टर्नबर्ग ने ये बातें कही है। ऑप्शन फोर आपका सही जवाब होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, The G factor is related to, देखिए जी फैक्टर जो है किससे रिलेटेड है, तो जी फैक्टर की जब भी बात की जाएगी याद रखिएगा ये इंटेलिजेंस से जो है रिलेटेड है। ये तो हो गई पहली बात। किसने इसका खोज की थी या फिर इसके बारे में किसने थ्योरी जो है प्रेजेंट करी थी, तो याद रखिएगा उनका नाम है चार्ल्स, क्या नाम है? चार्ल्स स्पीयरमैन। और ये बहुत बार क्वेश्चन आ चुका है और रीट में भी ये क्वेश्चन पूछा जा चुका था। तो चार्ल्स स्पीयरमैन इसका सही जवाब है, चार्ल्स स्पीयरमैन के द्वारा जो है जी फैक्टर थ्योरी रखी गई थी। आगे बढ़ते हैं, द नेशनल लिटरेसी मिशन ये कब किया गया था, तो देखो आप नेशनल लिटरेसी मिशन जो है प्रौढ़ यानी कि एडल्ट लोगों को, एडल्ट लोगों को जो है 18 से अधिक जिनकी उम्र हो चुकी है और 60 के नीचे वाले एज जो है जिनको पढ़ना लिखना नहीं आता है उनको लिटरेट करने की बात की गई थी। किसके द्वारा? गवर्नमेंट के द्वारा। आपको याद होगा, शायद आपने देखा भी होगा कि रात में शाम में जो है जो बड़े लोग हैं 18 से अधिक उम्र जिनकी हो चुकी है और वो पढ़े लिखे नहीं है, उनके लिए जो है रात में नाइट में जो है क्लासेस चलती थी। तो वो है एडल्ट एजुकेशन से रिलेटेड था। कब ये हुआ था? 1988 में। पता नहीं आप लोगों ने देखा है या समझा है नहीं, नीचे कमेंट करके आप लोग जरूर बताना। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्रिटिकल थिंकिंग जो है इंट्रोड्यूस किया गया था किसके द्वारा और कहाँ पे ये क्रिटिकल थिंकिंग होती है, तो देखिए आपके लेफ्ट ब्रेन में। कहाँ होता है ये? लेफ्ट ब्रेन में, जहाँ पे रीडिंग, जहाँ पे थिंकिंग, ये सारी चीज़ें वहीं होती है। लर्निंग ये भी आपको लेफ्ट ब्रेन में ही देखने को मिलेगा। स्पीच भी जो है लेफ्ट ब्रेन में देखने को मिलेगा। इमोशनल भी जो है आपको यहीं पे देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप लोगों से एक सवाल पूछना चाहूँगा, किस साइकोलॉजिस्ट ने कहा था कि आपके ब्रेन में ना एल ए डी नामक एक जो है यंत्र यानी कि मशीन आपके ब्रेन में होता है। एक्चुअली ये एग्जिस्ट नहीं करता है, बट लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस, इसका फुल फॉर्म ये है। ये किसने कहा था? एल ए डी, और उसके बाद आप जो है साइकोलॉजिस्ट का नाम लिख देना, ठीक है। अगर आंसर किसी का नहीं आया तो अगले वीडियो में इसको मैं कवर कर लूंगा। क्रिटिकल थिंकिंग जो है कहाँ होगा? लेफ्ट ब्रेन में होगा, यानी कि 12 का थर्ड आंसर करेक्ट है। चलिए आगे बढ़ेंगे। मेंस साना इन कॉर्पस सानो, ये लैटिन प्रोवर्ब है, इसका क्या मतलब है? देखिए इसका मतलब है, हिंदी में इसे बोला जाता है स्वस्थ मन में ही स्वस्थ शरीर का वास होता। ये मैंने क्या कर दिया, उल्टा बोल दिया, सॉरी। स्वस्थ शरीर में ही जो है स्वस्थ मन का वास होता है, यानी कि अगर आपकी बॉडी हेल्दी नहीं है, अच्छी नहीं है, फिट नहीं हो आप, तो आपके अंदर विचार भी नेगेटिव ही आएंगे। अगर आप जंक फूड खा रहे हो तो आपको सोने का मन करेगा और आलस की जो है यानी कि प्रोक्रास्टिनेशन आपके अंदर आएगा, आप आलस करोगे, ये काम को कल करने के फेर में रहोगे। इसी तरह से अगर आप हरी साग सब्जी, दूध वगैरह लोगे, प्रोटीन लोगे, प्रोटीन कहाँ मिलेगा आपको? मीट, अंडा या फिश लोगे तो आपके अंदर क्या आएगा, आपकी बॉडी हेल्दी रहेगी और आप जो है अच्छे चीज़ों को यूटिलाइज कर पाओगे, अच्छे से चीज़ों को समझ पाओगे। सही आंसर क्या हो जाएगा? A healthy body in a healthy mind. नहीं, हेल्दी माइंड जो होगा वो हेल्दी बॉडी में होगा। इसका third answer, I mean fourth answer correct होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर।
The focus of methods of teaching is on the child in society and his activities therein rather than the book. इस मेथड का क्या मतलब है? देखो, इस सबसे पहले क्वेश्चन आप समझ लो। टीचिंग जो है ना सिर्फ आपको बुक के माध्यम से नहीं करानी है, ठीक है। इससे अच्छा तरीका क्या है, बच्चों को आप ना उसके आसपास के एक्टिविटी में इन्वॉल्व करना है आपको। जैसे कि अगर आप ईवीएस पढ़ा रहे हो, पेड़ पौधे के बारे में पढ़ा रहे हो, आप क्या करो, क्लास के आसपास अगर कोई पेड़ है तो बच्चों को वहाँ ले जाइए और वहाँ से रियल टाइम में जो है चीज़ों को सिखाने की कोशिश करो कि ये रूट है, ये स्टीम है, ये जो है यहाँ से जो है रूट से जो है ये पानी को लेता है या फिर जो मिनरल्स हैं वो लेता है। तो इन चीज़ों को आप जो है नेचुरली पढ़ा सकते हो, तरीके से पढ़ा सकते हो। यानी कि इसे क्या कहा जाता है, इस प्रोसेस को क्या कहा जाता है, इसे कहा जाता है प्रोमेटिक। यहाँ देख लो, ये ऑप्शन फोर है, प्रोग्मेटिक मेथड। इसके दौरान आप क्या करते हो, रियल वर्ल्ड से, देखिए एनसीएफ में ना रियल चीज़ों को जो डेली लाइफ से रिलेटेड है, जो आप डेली टू डेली लाइफ में देखते हो चीज़ों को, उसी चीज़ों से जो है रिलेट करके बच्चों को पढ़ाने की बात कही गई है। इसका आंसर फोर होगा। बहुत ही अच्छा सवाल था ये। आगे देखिए, which of the which one is not the type of lesson plans on the basic of objective. देखिए ऑब्जेक्टिव्स की अगर मैं बात करूं तो लेसन प्लान का कौन सा ऑब्जेक्टिव नहीं है, ये टाइप नहीं होना चाहिए। तो देखिए इसका सही जवाब है micro lesson plan. Micro lesson plan में आप क्या करते हो, देखिए अगर आपको ऑनलाइन पढ़ाना है, यानी कि आप क्या करते हो लेसन प्लान में ये टूल्स की तरह काम आएगा। सपोज कर लो कि कोई आपने ऑडियो या फिर वीडियो से माध्यम से अगर आप पढ़ा रहे हो, फेस टू फेस पढ़ा रहे हो या ऑनलाइन पढ़ा रहे हो, ऑनलाइन टीचिंग करा रहे हो, वहाँ पे काम में आएगा। तो लेसन प्लान में जो है आप इसको मेंशन कंप्लीटली नहीं कर सकते हो, पढ़ाने का तरीका आप जो है लेसन प्लान में करते हो। और ये आपका क्या है, टूल्स है। ये क्या है आपका टूल्स है। चलिए आगे बढ़ते हैं, यानी कि इसका सही जवाब क्या होगा, माइक्रो लेसन प्लान। अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग पढ़ेंगे, which of the following motivation is a considered primary motive. देखिए प्राइमरी मोटिव क्या होता है, तो आपको याद रखना चाहिए। देखो ये जो है मैस्लो के द्वारा दिया गया सिद्धांत है और इससे क्वेश्चन तो आएगा ही आएगा। मैस्लो ने ना एक हायरार्की बताया था कि सबसे पहले जो है, देखो मैं हायरार्की बना देता हूँ। हायरार्की यानी कि एक ऐसा समझ लो कि ये सब सारी चीज़ें पूर्ति होती जाती है तो चीज़ें आगे बढ़ता है। देखो जैसे एक बात बोली जाती है ना कि बच्चों को अगर आप पेट भर के खाना खिला दो तो वो फिर सोने के लिए जो है रोएगा। कुल मिलाकर बात यह है कि सबसे पहले जो नीड्स होती है उसको जो है उसकी ज़रूरत होती है सबसे पहले। नीड्स में क्या आएगा, नीड्स में आपको देखिए मिल, देखने को मिलेगा फूड, आपको खाना भी चाहिए, वाटर भी चाहिए, पानी की भी ज़रूरत है आपको, रेस्ट की भी ज़रूरत है, सोने की भी ज़रूरत है, जितना खाने की ज़रूरत है उतना रेस्ट की भी ज़रूरत है। अगर ये सारे कंप्लीट हो जाए तो आप फिर सोचोगे कि कहाँ सोया जाए, जहाँ मच्छर ना काटे, जहाँ पे बिच्छा, बिच्छू या फिर सांप नहीं आपको देखने को मिल जाए, तो आप सिक्योरिटी के बारे में सोचना शुरू करोगे। उसके बाद जो है आप अपने दोस्त के बारे में सोचना शुरू करोगे कि उसने खाना खाया या नहीं, उसने पढ़ाई करी कि नहीं, यानी कि इसके बाद जो है अगला रिलेशन क्या होगा, रिलेशन बनाने की होगी। इसी के बाद जो है और भी चीज़ें आती है। तो अब देखिए यहाँ पे पूछा क्या गया है आपसे, आपसे पूछा गया है कि प्राइमरी मोटिव्स क्या होता है। और मैंने आपको प्राइमरी मोटिव के बारे में क्या बताया कि पहले फूड आता है, फिर जो है आगे चीज़ें आती जाती है। तो ये क्या है, साइकोलॉजिकल मोटिव्स होता है। ये क्या होता है, साइकोलॉजिकल मोटिव होता है। याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। आखिरी में फिर से आप लोगों को दोहरा दूं, 699 में आप मेरे हैंड रिटन नोट्स एक्वायर कर सकते हो। Your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पर आप मुझे मेल कर सकते हो। इंस्टा पे हो then do follow me at the rate I Mithun Singh. Video को यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और अपने दोस्तों तक आपको पहुँचाना है, वीडियो को साझा करना है, शेयर करना है। Thank you so much. यहाँ तक वीडियो अगर आपने देखी है तो जय हिंद एक बार नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। Thank you so much.